हेलो दोस्तों, मेरा नाम है भवी और आपका स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल पर। मेरे द्वारा अपलोड किए गए वीडियोस को सबसे पहले देखने के लिए प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस कीजिए। धन्यवाद। हेलो दोस्तों, जैसा कि आपको पता है, भारत सरकार की तरफ से श्रमिक स्पेशल ट्रेन चलाई जा रही हैं, जिनमें कि जो लोग वापस अपने घर जाना चाहते हैं या जिनके पास अभी काम नहीं है या किसी भी कारण से वो वापस अपने होम स्टेट जाना चाहते हैं, तो उसके लिए हर एक स्टेट से ट्रेन चलाई जा रही है। आज के वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि दिल्ली में अगर आप हैं या दिल्ली से आप अपने होम स्टेट बाय ट्रेन जाना चाहते हैं तो उसके लिए क्या प्रोसेस है, और ये जो प्रोसेस है इसकी जानकारी दिल्ली के उप मुख्यमंत्री द्वारा और मुख्यमंत्री द्वारा भी दी गई है। तो जो ये लिंक है इसका मैं डिस्क्रिप्शन में भी ये लिंक आपको दे दूंगा। वैसे ये लिंक है e pass dot jantasamvad dot O R G slash train slash passenger. E Samvad जो ये जो जनता संवाद है, ये दिल्ली सरकार के काफ़ी टाइम से लॉकडाउन में लॉन्च की हुई एक तरीके से वेबसाइट है, जहाँ पर अलग अलग सर्विस के आप अप्लाई कर सकते हैं। तो अगर आप दिल्ली से किसी दूसरे राज्य यानी अपने राज्य में ट्रेन से जाना चाहते हैं तो यहाँ पर जो ये लिंक है जिसको मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया है, इसको जा कर के आप एक तरीके से रजिस्टर करा सकते हैं और फिर उसके बाद सरकार आपके आपके प्रदेश में भेजने का आपको इंतज़ाम करेगी। तो ये सिर्फ उन लोगों के लिए है जो दिल्ली में फंसे हुए हैं और वो अपने गृह राज्य वापस जाना चाहते हैं। अगर आप दिल्ली के ही रेजिडेंट हैं, अगर आपके जो डॉक्यूमेंट्स वगैरह सब जगह दिल्ली का ही एड्रेस है, तो ये आप इस पर एलिजिबल नहीं होंगे अप्लाई करने के लिए। तो यहाँ अप्लाई करने के लिए सबसे पहले जो आपको करना है वो आपको अपना कॉन्टैक्ट नंबर देना है, यानी अपना मोबाइल नंबर देना है। यहाँ पर जब आप मोबाइल नंबर देंगे उसके बाद आपको अपना यहाँ पर एक नाम, एज, यानी आपको अपनी एज सेलेक्ट करनी है। उसके बाद आपने जेंडर सेलेक्ट करना है। अब आपको यहाँ बताना है कि आ, किस वजह से आप यहाँ पे एक तरीके से आपकी जर्नी किस वजह से आपको करनी है। आप माइग्रेंट लेबर हैं और आप दिल्ली में फंसे हुए हैं, आप स्टूडेंट हैं जो दिल्ली में पढ़ाई करने आए हुए थे और अब लॉकडाउन में फंस गए और अपने घर जाना चाहते हैं, आप टूरिस्ट हैं या कोई मेडिकल इमरजेंसी है जिसकी वजह से आपको अपने होम स्टेट जाना है। तो आपको यहाँ अपना एड्रेस फिल करना होगा, आपको डिस्ट्रिक्ट फिल करना होगा। डिस्ट्रिक्ट कहाँ ये आप देख सकते हैं कौन से आप इस समय डिस्ट्रिक्ट में हैं, यानी कि आप कहाँ फंसे हुए हैं, किस क्षेत्र में फंसे हुए हैं, क्योंकि उसी हिसाब से फिर आपके आसपास के नज़दीकी रेलवे स्टेशन को यहाँ पर सेलेक्ट किया जाएगा। तो एक उदाहरण के तौर पर मैं यहाँ नॉर्थ दिल्ली सेलेक्ट कर रहा हूँ। आपको यहाँ आधार आईडी देनी है और आप किस स्टेट एक तरीके से जाना चाहते हैं, यानी कि कहाँ आपको आप, आप यानी कि वापस कौन से स्टेट में आपको जाना है। आपको बिहार जाना है, छत्तीसगढ़ जाना है, झारखंड, मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश, जो भी एक तरीके से आप अपना यहाँ पर स्टेट सर्च करके सेलेक्ट कर सकते हैं। और इन इसके अलावा इस स्टेट में जो भी आपका एक तरीके से ज़िला है, वो ज़िला आपको सेलेक्ट करना है। तो अगर मैंने जैसे उत्तर प्रदेश में अमेठी सर्च किया, सेलेक्ट कर लिया है। अगर आपका कोई और स्टेट का एड्रेस है तो वो आप यहाँ पर अदर साइड स्टेट एड्रेस में देंगे। डेस्टिनेशन रेलवे स्टेशन यानी कि आपको जो नज़दीकी रेलवे स्टेशन है जहाँ आप जाना चाहते हैं वो रेलवे स्टेशन आपको यहाँ सेलेक्ट करना होगा। तो आ, ये जो लिस्ट है, ये जैसे मैंने उत्तर प्रदेश सर्च किया है तो उसके हिसाब से लिस्ट आ गई है। अगर आप कोई और राज्य सर्च करेंगे तो उसके हिसाब से लिस्ट आ जाएगी। ये सब करने के बाद आपको सबमिट करना है। सबमिट कर बटन पर जब आप प्रेस करेंगे, नीचे की तरफ आप देखेंगे सबमिट बटन होगा। सबमिट बटन पर प्रेस करने के बाद आपको एक एक रजिस्ट्रेशन नंबर मिलेगा, एक टोकन नंबर मिलेगा और उसके बाद सरकार आपसे एक पूरी एक प्लानिंग के तहत, यानी कि यूँ कह सकते हैं आपकी जब एक स्टेशन पर ये देखा जाएगा कहाँ से कितने लोगों को किस स्टेट में पहुँचाना, उस हिसाब से सरकार आपके लिए ट्रेन की व्यवस्था करेगी। यहाँ पर मैं कुछ चीज़ें क्लियर कर देना चाहता हूँ। जैसे पिछले कुछ वीडियोस में कमेंट आते हैं कि लोग पूछते हैं कि इसका कितने दिन में हो जाएगा, कब तक हो जाएगा। तो ये सारी जानकारी अभी सरकार की तरफ से ऐसी कुछ नहीं आई है कि एक दिन में, दो दिन में, तीन दिन में आपको ट्रेन मिल जाएगी। अभी सिर्फ ये प्रोसेस है, आप यहाँ पर जाकर रजिस्टर करवा लीजिए। और इसके अलावा अगर आपके कोई इससे जुड़े सवाल हैं तो आप कमेंट्स में लिखकर मुझसे पूछ सकते हैं। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा है तो आप प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए, इस वीडियो को लाइक करिए और इसके अलावा अगर आपका कोई सुझाव है तो आप प्लीज़ मुझे कमेंट्स में लिख करके बताइएगा। एक और ख़ास चीज़ मैं आपको यहाँ पर बता दूं कि e pass dot jantasamvad dot O R जो ये लिंक है, ये लिंक का आप ज़रूर ध्यान रखिएगा, क्योंकि ई पास जनता संवाद का एक और लिंक भी है जो कि बेसिकली अगर आपको कोई हेल्प चाहिए, राशन चाहिए दिल्ली में, या ई पास आपको ट्रैवलिंग के लिए चाहिए, या फिर अपने व्हीकल के लिए चाहिए दिल्ली से एक राज्य से दूसरे राज्य में जाने के लिए, तो उसका लिंक दूसरा है जो मैंने यहाँ दिखाया है। और अगर आपको इसके ऊपर भी आप चाहते हैं कि मैं वीडियो बनाऊं तो प्लीज़ मुझे कमेंट में लिखकर बताइएगा। धन्यवाद दोस्तों, जय हिंद।